बज चुके हैं और पिछले एक घंटे से बिहार में वोटिंग लगातार जारी है चौथे फेज को लेकर। ये दो तस्वीरें हम आपको Gopalganj और बेतिया से लाइव दिखा रहे हैं, जहां पर खासा उत्साह देखने को मिल रहा है वोटर्स के अंदर। विकास, ये वो बड़ा मुद्दा जिसको अपने जेहन में रखकर वहां के मतदाता वोटिंग में हिस्सा ले रहे हैं। सुबह से ही लंबी कतारें और एक तरफ आप महिलाओं की कतारें, दूसरी तरफ पुरुषों की ये लंबी लाइन देख रहे हैं, जहां पर अपने अपने वोटर I D card के साथ लोग पहुंचे हुए हैं और अपने क्षेत्र के लिए नया और अच्छा विधायक चुनने की कोशिश और जद्दोजहद इन लोगों की ओर से लगातार जारी है। पिछले एक घंटे से हमारे साथ खास मेहमान जुड़े हुए हैं अनुज गुप्ता जी, प्रदीप सिंह जी, विनोद अग्निहोत्री जी। इन तीनों ही लोगों का मैं रुख करूं, लेकिन उसके पहले आपको दिखाते हैं लोगों में कितना ज्यादा उत्साह देखा जा रहा है बेतिया क्षेत्र में। इसका जायजा लिया है हमारे संवाददाता अमित ने, देखिए।
पश्चिम चंपारण के बेतिया में अभी जो मतदान चल रहा है उसमें महिलाओं ने भी खूब अपना जोश दिखाया है और इस वक्त कुछ महिलाएं जो हैं जो मतदान करके जो बाहर मतदान केंद्र से बाहर आई हैं, देखिए सब लोगों ने जो अपने दिखाई है अपने, अच्छा ये इन लोगों ने जो मतदान करके आए हैं, ये बताइए क्या कुछ सुबह सुबह जो है घर का जो है खाना उना बिना बनाए सीधे मतदान करने चले आए, क्या कुछ मन में था?
मन में बहुत उल्लास था कि वोट देना है, बहुत जरूरी है वोट देना।
तो फिर सासू माँ से बात करके निकली?
हम्म सास भी मेरी आई हुई है।
अच्छा, तो पहले आप आके वोट कर गए?
नहीं, पहले सास आके वोट कर गई, तब तो उसके बाद हम आए।
ये बताइए कि क्या कुछ, चूंकि महिलाएं जो है सुबह में क्या आप लोग चाहती हैं कि पहले वोट करके आ जाए उसके बाद खाना खाना बनाएंगे सब लोगों के लिए?
जी।
तो कुछ एक, एक महिलाओं के बीच में जो है एक सास बहू का जो है कपल वो भी है, हम इनसे बात करें क्योंकि देखिए एक बहुरिया जो है वो अपने घर से निकली है सुबह सुबह और वो वोट करके जो है, ये बताइए कि सास बहू का जो हमेशा होता है कि लड़ाई झगड़ा, यहाँ मतदान को लेकर लड़ाई झगड़ा कुछ नहीं था ना?
नहीं, नहीं था।
सुबह सुबह आ गई वोट करने, क्या मन में है, क्या नेता को कैसे कैसा नेता चाहिए, कैसा उम्मीदवार चाहिए?
जी। सही नेता चाहिए ताकि हमारे देश का तरक्की हो।
अच्छा, सासू माँ से कुछ बातचीत हुई कि कौन लोग होंगे, कैसा उम्मीदवार चाहिए, सास से कुछ बात हुई थी? सासू माँ से
नहीं, नहीं।
बस मन में जो आया उसको चुन लिया, वोट कर दिया।
जी जी।
सासू माँ, कोई यहाँ पे तो आपका लगता नहीं है कि आपने कुछ दबाव दिया हो अपनी बहू को कि भाई वोट इसी को करना है?
कभी नहीं। वोट ऐसा चीज है किसी को दबाव देकर नहीं किया जा सकता है। वोट स्वतंत्र है, जिसको चाहे सरकार बना, लेकिन सरकार उन्हीं को बनाना चाहिए जो अच्छी सरकार हो, सही सरकार हो। हमारी पेयजल, स्वा, स्वास्थ्य संबंधी समस्या या सड़क जो जर्जर है, इतनी सारी बिजली संबंधी समस्या है, या महिलाओं के प्रति जो भी ये अत्याचार हो रहे हैं, ये सब पर रोक लगाया जाए।
अच्छा, ये बताइए कि आप आप कम से कम ये तो मान सकते हैं कि मतदान के दिन जिस तरीके से आप दोनों सास बहू आई हैं तो घर में भी ऐसा ही माहौल रहेगा?
एकदम हमेशा हम लोग का यही सास बहू का नहीं, हम लोग का माँ बेटी का माहौल है।
तो ये माँ बेटी का माहौल है और जिस तरीके से ये जो है जिस तरीके से महिलाएं ने महिलाओं ने जिस तरीके से जोश खरोश दिखाया इस मतदान केंद्र पर बेतिया में, और ये सास बहू का जो कपल है, जिस तरीके से जो टेलीविजन में दिखाया जाता है कि सास बहू की जो लड़ाई है तूतू मैं में है, तो यहाँ मतदान केंद्र पर जो वोट करने आए हैं ये बिल्कुल एकजुट है। और इस, इस तरीके से तमाम जो आ, सोच है मन में कि विकास अहम मुद्दा है, तो ये सास बहू की भी सोच है और चाहते हैं कि सही तरीके से जो है नेता का चयन हो। कैमरामैन नवनीत के साथ अमित कुमार सिंह, India News, बेतिया।
आपसी सहमति के साथ वहां पर वोटिंग के लिए ये लोग पहुंचे हुए हैं। हाथ में भले ही करवा चौथ की मेहंदी लगी हो, लेकिन अमिट स्याही का निशान बताता है कि महिलाएं कितनी ज्यादा जागरूक हैं बिहार में। इसी वजह से सारा कामकाज छोड़कर सबसे पहले मतदान और उसके बाद ही जलपान। फिलहाल इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है, सीधे उसका हम रुख करेंगे। Siwan से ये खबर है जहां पर कहा जा रहा है पोलिंग बूथ नंबर दो सौ एक पर ई वी एम मशीन खराब हो गई है, जिसके कारण लोग वहां पर काफी देर से परेशान हैं। अभिषेक चंद्रा हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं ज्यादा जानकारी के साथ। अभिषेक, तब तो काफी दिक्कतें आ रही होंगी, लोग वहां पर कतारबद्ध होंगे, उसको ठीक करने का काम क्या शुरू किया जा चुका है?
आ, बिल्कुल चित्रा, पिछले एक घंटे से जो पोलिंग स्टेशन नंबर दो सौ एक है, आ, ये Siwan के बिल्कुल मेन टाउन का पोलिंग स्टेशन है, वी एम इंटर स्कूल इसको कहते हैं। यहाँ पर एक घंटे से लोग परेशान हैं। पोलिंग स्टेशन पोलिंग बूथ पे लोग लंबी कतार में खड़े हैं। ई वी एम मशीन्स को रिप्लेस नहीं किया गया है, लोग बहुत परेशान हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो मतदान करने आए थे लेकिन उसके बाद भी आप अपने अधिकार का प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं। क्या क्या परेशानी बता रहे हैं लोग अपने ई वी एम मशीन में?
मशीन गड़बड़ी है वो जिसके कारण अभी नहीं हो रहा है। साढ़े छः बजे से लोग लाइन में लगे हैं जी।
आप सुबह साढ़े छह बजे से आए हुए हैं?
अब लाइन अभी तक हम खड़े हैं और कोई व्यवस्था अभी तक नहीं हुआ है।
अच्छा, हाँ, अधिकारियों से बात की?
इसकी व्यवस्था किया जाए जी। हम अधिकारी तो अभी नहीं बात की है, बोले कि तैयार हो रहा है दूसरे लोग।
अच्छा, एक घंटे से लोग खड़े हैं लेकिन आ, मशीन रिप्लेस नहीं किया गया है।
हाँ जी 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 नहीं,
कितनी लंबी कतार है?
कम से कम सौ डेढ़ सौ आदमी का होगा।
चित्रा, मेरे पीछे ये पोलिंग स्टेशन है, मैं एक विजुअल आपको दिखाना चाहूंगा। बिल्कुल लंबी कतार यहां पर लगी हुई है। मेरे कैमरामैन मनीष आपको दिखाएंगे। ये कतार पोलिंग स्टेशन में काफी लंबे समय से आई थी, लेकिन पिछले एक घंटे से Siwan का ये जो दो सौ एक नंबर का पोलिंग स्टेशन है, यहाँ के लोग परेशान हैं, हताश हैं, क्योंकि यहाँ की ई वी एम मशीन में गड़बड़ी हो गई है और यहाँ के अधिकारी जो है फिलहाल इसे बदलने का भी कोई बहुत बड़ा प्रयास करते नजर नहीं आ रहे हैं। चित्रा।
चलिए, हम उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द वहां की जो समस्या है उन दिक्कतों को दूर किया जाए, ताकि लोग इतने देर से जो पिछले एक घंटे से लाइन में लगे हुए हैं वो जल्दी से वोटिंग करें और उसके घर अपने अपने घर को वापस लौटें। लेकिन यहाँ पर अनुज जी आपको मैं लाना चाहूंगी, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मुद्दे थे जिनकी जरूरत बिल्कुल भी नहीं थी, लेकिन तीसरे से चौथे चरण के बीच के अगर हम टाइम पीरियड को देखें पाकिस्तान को लेकर बयान हो या फिर तंत्र मंत्र से पीछा छूटा तो नए नए बयान चले आए। यहां तक कि हमने देखा फिल्म थ्री इडियट के अलग अलग डायलॉग भी एक दूसरे पर जुमले के रूप में उछाले जाने लगे। ये क्या दर्शाता है? क्या ये नयापन लाने की कोशिश है या फिर लग रहा है कि विकास का मुद्दा उस तरह से इंपैक्ट नहीं डाल रहा है, इसलिए जनता के बीच इन्हीं मुद्दों को छोड़ दो?
चित्रा जी देखिए, आपके रिपोर्टर्स भी जिनसे बात कर रहे हैं आज भी और इसके पहले के चरणों में भी, तो विकास सबसे बड़ा मुद्दा है, वो सब लोग कह रहे हैं।
मान रहे हैं
इसलिए विकास का मुद्दा नहीं है, ये नेता नहीं समझ पा रहे हैं, मैं ऐसा नहीं मानता। लेकिन विकास तो दोनों तरफ के लोग हैं ना, नीतीश कुमार भी और नरेंद्र मोदी भी।
नरेंद्र मोदी, बिल्कुल
तो उसके बाद अगला पत्ता क्या होगा? देखिए, जो अंतिम चरण जो होने वाला है पांच तारीख को, वो वो वाला क्षेत्र है जहां बीजेपी को बहुत ज्यादा उम्मीदें नहीं होंगी, क्योंकि उन क्षेत्रों में मुस्लिम आबादी बहुत बड़ी है।
बिल्कुल
मुस्लिम और यादव कॉम्बिनेशन जो है वो यदि सत्तावन में से जो अगले चरण की है उनमें यदि चालीस, पैंतालीस, पचास सीटें तक भी ले, यदि महागठबंधन को दे देगा, मुझे हैरानी नहीं होगी।
यादव दोनों ही, बिल्कुल
इसलिए बीजेपी के लिए आज के चरण को स्वीप करने की एक मजबूरी है। यदि वो स्वीप नहीं कर पाती है, यहाँ पे पचपन में से पैंतालीस का आंकड़ा टच नहीं कर पाती है, तो सरकार नहीं बना पाएगी। इसलिए हर तरह का ध्रुवीकरण कराने की पूरी कोशिश की जा रही है।
बिल्कुल
और देखिए, आज के एक नवंबर छत्तीसगढ़ का जन्मदिन, इसके अलावा जो महत्व आज एक ये है कि महाराष्ट्र में ठाणे जिले में कल्याण, डोंबिवली और कोल्हापुर, इनके नगर निगम के चुनाव भी हो रहे हैं। और महाराष्ट्र की सरकार, देखिए आपने दो दिन पहले सुना, उद्धव ठाकरे ने कहा कि हम सरकार से समर्थन वापस ले लेंगे, और देवेंद्र फडणवीस कह रहे थे कि लेके देखिए। ये जो चुनौती वहां चल रही है वो वहां की सरकार को भी खतरे में आगे डाल सकती है। कल्याण में राज ठाकरे भी अपनी प्रतिष्ठा बचाने, क्योंकि और कहीं जीत नहीं पा रहे, और पिछली बार यहां पे उन्होंने कड़ी टक्कर दी थी शिवसेना को, तो वहां इन तीन शक्तियों के बीच ही मुख्य मुकाबला है। कांग्रेस और एन सी पी शायद चौथे और पांचवें स्थान की लड़ाई लड़ रहे होंगे, लेकिन बिहार के इस मतदान के साथ साथ कल्याण में होने वाले चुनाव का भी काफी महत्व।
जी, उस पर भी नजर है। बिल्कुल, मैं लौटती हूं बिहार चुनाव पर, हमारी ये खास कवरेज लगातार जारी रहेगी।